हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखेंगे बिल्बी नाम के एक डेजर्ट रेबिट की कहानी, जो उस्टेलियन आउट बैक में सर्वाइव करने के लिए स्ट्रगल कर रहा है, और अचानक उस पर एक बेबी बर्ट को संभालने के जिम्मेदारिया जाती है, तो चलिए देखते बिल्बी नाम के एक डेजर्ट रेबिट को देखते हैं, जो डेजर्ट में अपने लिए खाना ढूनने गया था, लेकिन इस चकर में उसके पीछे एक अतनाक लीजर्ट पर जाती है, बिल्बी उससे बचने के लिए पूरी स्पीट से भागता है, जिससे उसके हाथ में पक काफी करीब आजाती है, और इससे पहले कि वो बिल्बी को अपना खाना बना पाए, बिल्बी अचानक से ब्रेक लगा लेता है, और वो लिजर्ट आगे एक जाड़ी में क्रेश हो जाती है, बिल्बी ये देखकर चैन की सांस लेता है, और भागते वे पत्थर के नीचे ब अपनी बची हुई बैरिस को लेने आता है, जल्दी जल्दी वो उन्हें क्लेक्ट करने लगता है, क्योंकि वो जानता है कि लीजर्ट के जैसे यह और भी शिकारी है, जो पल भर में उसे अपना खाना बना लेंगे, तब ये अचानक उसे एक ठोकर लगती है, और वो देख जाता है, और मदद के लिए चिल्लाने लगता है, बिल भी उसे शांत रहने को बोलता है, और यहां उसकी नजर उस बर्ड के फेस पर पढ़ती है, जो दिखने में बहुत ही मासूम लग रहा है, लेकिन बिल भी इस बंगे में नहीं पढ़ना चाता था, और वहां से चला ज जाता है, हम बर्ड को भी उसके पीछे जाते वे देखते हैं, लेकिन बिल भी उसे ऐसा करने से मना करता है, और अपने और उसके बीचे एक लाइन खीच देता है, फिर वो उसे एक बैरी देकर वहां से जाने लगता है, लेकिन देखता है कि एक स्नेक उसे खाने आ रहा है, वो जल्दी से उसे स्नेक से दूर ले जाता है और ला कर एक पत्थर पर बिठा देता है उसे लगता है कि शायद ये जगा उसके लिए सेफ रहेगी लेकिन वहाँ भी कुछ स्कोर पे अंसुसे अपना शिकार बनाने आ जाते हैं इदर कुछ बीटल्स बिल्वी का खाना चुराने लगते हैं और वो कन्फ्यूज हो जाता है कि वो अपना खाना बचाए ये जा कर उस बर्ड को प्रोटेक करे फाइनली वो उस बर्ड को बचाने जाता है और देखता है कि सामने एक बड़ा सा सूखा हुआ पेट पड़ा हुआ है इस पर वो उस बर्ड को उस पेड में छोड़ने की सोचता है लेकिन वहाँ कुछ फोक्स उसके पीछे पड़ जाती है उसे समझ नहीं आता कि आखिर वो इस बर्ड को कहां छोड़े क्योंकि हर जगा कोई न कोई आनिमल उसे अपना खाना बनाना चाता है एक एक करके वो सब जगा ट्रै करता है लेकिन कहीं पिरानाज, कहीं दूसरे बर्ड, कहीं क्रोकोडाइस तो कहीं शार हर कोई उन्हें मारने की ही सोचता है नेचर से भी उन्हें कोई मदद नहीं मिलती और ऐसा लगता है जैसे बिल भी अब हार मानने वाला है क्योंकि वो इस बर्ड को बचाते वे पूरी तरह ठक चुका था इसी तरह भागते वे वो दोनों एक पहाड़ी पर आते हैं जहां आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है बिल भी यहां थोड़ा रिलैक्स फिल करता है कि फाइनली वो उनसा बैनीमल्स को पीछे छोड़ाएं है लेकिन अभी भी उसे बर्ड के लिए एक सेफ जगा डूननी थी तब ही अचानक नीचे से एक तेज अवा का जोगा आता है और वो दोनों कुछ देर के लिए हवा में उनने लगते हैं ये देखकर बिल भी को रिलाइज होता है कि ये बेबी तो आखिर में एक बर्ड है और उसके लिए सबसे सेफ जगा असमान ही है वो एक बार फिर उसे उस हवा में उडाने की कोशिश करता है और उसे लगता है कि अब शायद ये उनना सीख गया है बर्ड भी इस बास से बहुत एकसाइटिड होता है लेकिन इस बार जैसे ही बिल भी उसे उचाता है एक वाइट इगल जपटकर उसे अपने साथ ले जाती है और बिल भी ये सब देखता रह जाता है उसे उस इगल पर बहुत गुस्सा आता है कि मैं इस बड को बचाने के लिए सुबा से लगा हुआ हूँ और तुम इस तरह मेरे मैनत पर पानी नहीं फेर सकती तब ही वो देखता है कि इगल गूमते हुए पहाडी के नीचे ही आ रही है और वो बड को बचाने के लिए उस पर जंप लगा देता है वो उस इगल को बहुत मारता है और इसी चकर में वो बड उसके पंजों से छूट जाता है बिलबी भी उसे गिरते हुए देख लेता है और इगल को छोड़कर बड के पीछे जंप लगा देता है जल्दी ही वो उस बड को पकड़ लेता है जो बिलबी को देखकर बहुत खुश होती है लेकिन प्रोब्लम ये थी कि वो लोग बहुत उचाई से गिर रहे थे जहां नीचे गिरते ही उनका मरना एकदम तैथा बिलबी उस बड को उडाने की कोशिश करता है लेकिन वो अभी इसके लिए बहुत छोटा था और ये देखकर बिलबी उसे उचाल कर उस हिल पर फैट देता है लेकिन खुद को नीचे गिरने से नहीं रोक पाता बर्ट को भी उसकी चिंता होने लगती है क्योंकि वही था जो सुबा से उसे प्रोटेक्ट कर रहा था और रव वो दोनों एक फैमिली की तरह थे तभी वो देखता है कि नीचे से फिर वो तेज़वा आ रही है जो बिलबी को भी अपने साथ उपर ले आई है और इस तरह वो भी सेफली उस हिल पर पहुँच जाता है वो दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत कुश होते है और बिल भी देखता है कि वो बरड़ उड़ना सीख गया है जल्दी ही काफी टाइम बीच जाता है जहां वो बेबी बरड़ बरड़ा हो चुका है और अभी भी वो और बिल भी एक साथ रहते हैं उन्होंने उस हिल को ही अपना निया घर बना लिया है जहां आप उनके पास धेर सारा खाना है और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू